नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका भारत समाचार के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर और आप देख रहे हैं हमारा खास show red carpet. Red carpet पर हम समाज के तमाम ज्वलंत मुद्दों पर, राजनीतिक हालातों पर चर्चा करते हैं। चर्चा में इन दिनों Ram Janmabhoomi है, अयोध्या के राम हैं और राम के क्या रहस्य हैं। राम को लेकर बहुत सारी ऐसी कहानियां हैं जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। आज हम उसी तरह की एक रहस्य और कहानी पर चर्चा करेंगे आपसे, जो अयोध्या से मात्र आठ किलोमीटर की दूरी पर गुप्तार घाट जो बसा है उससे जुड़ी है। गुप्तार घाट फैजाबाद की सीमा से मात्र तीन चार किलोमीटर की दूरी पर है, सरयू नदी के किनारे स्थित है और यहाँ का पवित्र और भव्य पंचमुखी महादेव मंदिर और निर्मली कुंड राम से जुड़ा है। इसका इतिहास और रहस्य बहुत कम लोग जानते हैं। खासियत यह है कि जब रामचंद्र जी चौदह साल का वनवास पूरा करके वापस लौटे तो अयोध्या की सीमा पर तमाम नर नारी, उनकी माताएं, ऋषि मुनि, देवता उनके स्वागत के लिए पहुंचे थे। राम का जब विमान उतरा तो वहां पर ऋषियों ने सलाह दी कि प्रभु, आप चौदह साल वनवास काट कर आए हैं, राक्षसों का आपने वध किया है, तो अयोध्या की सीमा में प्रवेश करने से पहले आवश्यक है कि आप अपने शरीर को स्नान करके निर्मल करिए। रामचंद्र जी ने जिस कुंड से, यानी कि कुआं, जिस कुंड से उन्होंने स्नान किया उस कुंड का नाम निर्मली कुंड पड़ा। बहुत कम लोग ये बात जानते होंगे। एक और सबसे बड़ी बात यह है कि रामचंद्र जी ने अपने पूरे जीवन काल में सिर्फ दो स्थानों पर अपने हाथ से भगवान शिव की स्थापना की है। पहला सेतु बंधु रामेश्वरम और दूसरा गुप्तार घाट का पंचमुखी महादेव। निर्मली कुंड में स्नान करने के बाद भगवान राम ने कहा कि वो अब शिव की आराधना करेंगे, उनकी स्तुति करेंगे और पूजन करने के बाद ही अयोध्या में प्रवेश करेंगे। और वहीं पर उन्होंने अपने हाथ से पांच मुखों वाले शिव यानी पंचमुखी महादेव की आराधना की, उनकी स्थापना की। और ये मंदिर बेहद कहा जाए तो इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन बेहद सिद्ध माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि जो लोग यहाँ आकर कोई मान्यता मांगते हैं, मनोकामना मांगते हैं, छह महीने में उनकी वो इच्छा पूरी होती है। पंचमुखी महादेव आज इसलिए चर्चा में है क्योंकि अयोध्या में भव्य Ram Janmabhoomi का शिलान्यास होने जा रहा है, ram mandir का निर्माण होने जा रहा है। पूरे देश दुनिया के संत वहां आने वाले हैं, प्रधानमंत्री अपने हाथ से शिलान्यास करेंगे।
सनातन धर्म और हिंदू धर्म से जुड़ी हुई करीब 500 साल के जो इतिहास से जो लोगों की मान्यता थी, जो लोगों की आकांक्षा थी, जो लोगों की उम्मीद थी, वो पूरी होने जा रही है। ऐसे में अयोध्या के साथ साथ गुप्तार घाट में राम के इस, इस मंदिर का और इस कुंड का विशेष महत्व हो जाता है। सियासत से इतर ये एक ऐतिहासिक स्थल है, लेकिन इसकी चर्चा हमने इसलिए की क्योंकि इसके बारे में बहुत कम लोग जानते थे, इस रहस्य के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। रामचंद्र जी ने यहीं स्नान करके अपने शरीर को निर्मल किया, उस जगह का नाम निर्मली कुंड पड़ा। उसके बाद उन्होंने जहां पर शिव जी की अपने हाथ से आराधना की, पूजा किया, उस स्थान का नाम पंचमुखी महादेव पड़ा। और उसके बाद फिर उन्होंने ऋषि मुनियों के आशीर्वाद से अयोध्या की धरती पर कदम रखा। रामचंद्र जी के साथ उस समय पूरा परिवार यानी कि राम, सीता, लक्ष्मण सब मौजूद थे इस पूरी प्रक्रिया में। तो ये हमारे देश की एक ऐतिहासिक धरोहर है, हिंदू धर्म समाज की एक ऐतिहासिक धरोहर है और हम चाहते हैं कि लोग इसके बारे में जानें, इसकी पौराणिकता, इसके महत्व और इस तीर्थ स्थान के बारे में। तो बहरहाल हम आगे आपको भी ऐसे ही तमाम रोचक जानकारी देते रहेंगे और आप हमारे इस शो को देखने के लिए रेड कारपेट को बेल आइकन जरूर दबाइए, घंटी जो है वो जरूर दबाइए और सब्सक्राइब करिए, तभी हम तमाम सारी जो आपके लिए रोज नई नई जानकारियां लाते हैं वो आपको मिल पाएंगी। तो आपसे हमारा अनुरोध है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए। नमस्कार।